चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको इस कंटेंट का पीडीएफ अवेलेबल हो सके। और जो आपका ये ऑफर है सिर्फ और सिर्फ आज आज के लिए अवेलेबल है। ये लास्ट डे है 16 सितंबर, ये आज ऑफर खत्म हो जाएगा। लाइव अमन कोड यूज़ करके आप 20% डिस्काउंट पे unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और बेनिफिट उठा सकते हैं। चलिए आज के दिन की शुरुआत 16 सितंबर वर्ल्ड ओजोन डे आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। डेफिनेटली अगर देखा जाए वर्ल्ड ओजोन डे की हिस्ट्री के बारे में तो 1994 में पहली बार वर्ल्ड ओजोन डे जो है सेलिब्रेट किया गया था। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसे ऑर्गेनाइज किया था। देखिए ओजोन लेयर डिप्लीशन जो है एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसी को रिजॉल्व करने के लिए इसे ऑर्गेनाइज किया गया। और अगर देखा जाए इससे संबंधित मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को भी जो है इंप्लीमेंट किया गया था 1989 में, सो that कि ऐसे जो सब्सटेंस है उनको रोका जा सके जिससे ओजोन लेयर डिप्लीशन होता है। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इंडिया और कौन सा ऐसा देश है जो कि इंडो पैसिफिक के ऊपर ट्राइलेटरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन कर रहे हैं? तो आंसर है फ्रांस। इंडिया और फ्रांस के बीच में डिस्कशन रहा। बेसिकली ये डिस्कशन जो है हमारे external affair minister doctor S Jaishankar और उनके जो काउंटर पार्ट है कैथरीन कोलोन, उनके बीच में न्यू दिल्ली में रहा था, जिसमें इन्होंने डिस्कस किया कि किस तरीके से इंडिया और फ्रांस जो है Indo Pacific trilateral development corporation पे वर्क कर सकता है। डेफिनेटली इसका फ़ायदा होगा, इंडिया की इनोवेशन स्टार्टअप्स का जो है बेनिफिट जो है मिलेगा, सोसाइटीज़ को भी मिलेगा और इंडिया को एज सच मिलने वाला है। और इसके अलावा जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का फॉर्मेट प्रोजेक्ट जो है और भी कंट्रीज़ में जैसे इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट हो रहा है, भूटान, पापा न्यू गिनी, सेनेगल, इन सब चीज़ों में, तो इंडिया और फ्रांस के द्वारा ही इंटरनेशनल सोलर अलायंस को स्टार्ट किया गया था और इसी को प्रमोट किया जाए। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा ऐसा देश है जिसने जो है यूएसए को ये कहा, कंसर्न जताया है कि पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन जेट का जो पैकेज है वो नहीं मिलना चाहिए? ऑब्वियसली नहीं मिलना चाहिए, <laughs> ठीक है। इंडिया इस क्वेश्चन का आंसर है, इंडिया ने इस चीज़ पर जो है इस चीज़ को कंडेम किया। हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने हाल फिलहाल में इंडिया के यूएसए के साथ एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन किया, उसमें ये कहा है कि एफ सिक्सटीन के लिए जो पाक जो पाकिस्तान को जो अमाउंट दिया गया है वो एक तरीके से कंसर्न है, क्योंकि डेफिनेटली पाकिस्तान एफ सिक्सटीन को जो है इंडिया के काउंटर में ही यूज़ करता है किसी न किसी तरीके से टेररिज्म के रूप में, या तो इस वजह से ये एक मुद्दा है। 450 मिलियन डॉलर का सपोर्ट जो है यूएसए ने अनाउंस किया है अभी हाल फिलहाल में। Let's see the next question. हाल फिलहाल में कौन जो है लंदन विजिट करने वाले हैं, स्टेट फ्यूनरल होने वाला है क्वीन एलिजाबेथ सेकंड का, तो उस पर तो हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी जो है विजिट करेंगे। 17 से 19 सितंबर के बीच में है स्टेट फ्यूनरल, जिसमें डेफिनेटली कंडोलेंस के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से हमारे हेड जो है रिप्रेजेंट करेंगे। उसके अलावा vice president Deepak Dhankhar ji, prime minister Narendra Modi ji के द्वारा भी सेम किया गया है। Even external affair minister doctor S Jaishankar के द्वारा जो है ब्रिटिश हाई कमिश्नर जो दिल्ली में है वहाँ पर ये इन्होंने विजिट किया था स्पेशली।
तो डेफिनेटली आप सभी जानते हैं कि इन्होंने जो है इनकी मृत्यु कब हुई, 8 सितंबर को हुई इस मंथ, और 70 साल इन्होंने अपने एज अ क्वीन जो है सर्व किया, जिसमें इन्होंने कॉमनवेल्थ कंट्रीज जो है उनके लिए मिलियंस ऑफ पीपल के लिए जो है बहुत कुछ किया। Let's see the next question. Cabinet ने हाल फिलहाल में अप्रूव किया है, इसका मतलब जो साइन है किया है इसको वुमेंस वर्ल्ड कप 2022। तो ये किनका है? ये FIFA under 17 women world cup है, इसे इंडिया होस्ट करने वाला है। तो उसका जो है एग्रीमेंट साइन किया है यूनियन कैबिनेट के द्वारा, इसे जो है साइन किया गया है। अंडर 17 वर्ल्ड कप 2022 इंडिया में होगा। ठीक है, तो ये शेड्यूल कब से लेके कब तक है? तो 11 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के बीच में होने वाला है। ठीक है, और साथ के साथ इंडिया ने इससे पहले अंडर 17 जो है मेंस कप भी जो है ऑर्गेनाइज किया था 2017 में, एक सक्सेसफुल अचीवमेंट वो रही थी। और अब डेफिनेटली अगर ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाए, वुमेन वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज है, तो ये महिलाओं को भी सपोर्ट करने के लिए है कि फुटबॉल जैसे स्पोर्ट्स में जो है इंटरेस्ट दिखा। Let's see the next question. Cabinet ने हाल फिलहाल में ये अनाउंस किया है कि एसटी लिस्ट में कितनी स्टेट के कुछ कम्युनिटीज़ को ऐड किया जाएगा। तो आंसर इस क्वेश्चन का 4 स्टेट में। तो 4 स्टेट कौन कौन से ये कैबिनेट के द्वारा अनाउंस किया गया? छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका, इवन उत्तर प्रदेश में जो है शेड्यूल्ड ट्राइब की जो लिस्ट है उसमें कुछ कम्युनिटीज़ को ऐड किया जाएगा। ये ब्रीफिंग जो है tribal affair minister Arjun Munda ji के द्वारा दी गई है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखा जाए तो हिमाचल प्रदेश में कुछ ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, एग्जाम्पल हाथी कम्युनिटी, ठीक है, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट की, तो उसे जो है ऐड किया गया। डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। वेलफेयर जो बेनिफिट्स होते हैं वो 1.60 लाख हैं हिमाचल प्रदेश में ऐसे लोग जिनको वेलफेयर बेनिफिट्स से मिले। इवन कर्नाटका की कुछ कम्युनिटी है जैसे बेता कुर्बा कम्युनिटी है, और भी स्टेट्स की कम्युनिटीज़ को जो है ऐड किया जाएगा। Let's see the next question. कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने लॉन्च किया Swachh portal for special campaign 2.0? तो जितेंद्र सिंह जी के द्वारा ये अनाउंस किया गया है। तो अब ये पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसमें जितनी भी हमारे गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं वो सब इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं स्पेशल जो स्वच्छ कैंपेन 2.0। और डेफिनेटली हमारे जो 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी जी का जन्मदिवस सेलिब्रेट किया जाता है और 31 अक्टूबर के बीच में जो है इसको और ज़्यादा जो है प्रमोट किया जाएगा। शुरुआत अभी से ही हो चुकी है, लेकिन स्पेसिफिक डेट जो है 2 अक्टूबर बताई गई है, मतलब जो इसमें इम्प्लीमेंटेशन है वो अभी से ही स्टार्ट हो गया है। मिनिस्ट्री ने हाल फिलहाल में 67,000 के आसपास ऐसी साइट जो हैं फिक्स करी हैं जिसमें central ministry departments and all आते हैं, जिसमें क्लीनलीनेस कैंपेन जो है स्टार्ट की जा चुकी है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मिल सकता है। Let's see the next question.
इंडिया और कौन सी कंट्री जो है डिफेंस कॉरपोरेशन पे फोकस कर रहे हैं, तो आंसर है जापान। इंडिया और जापान के बीच में जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उस पर पहले से ही वर्क हो रहा था और अब और होगा। जॉइंट ड्रिल्स से संबंधित हाई लेवल डिफेंस डायलॉग जो है होने वाले हैं और भी अभी भी हो रहे हैं, होंगे भी, ठीक है। अभी जो इससे पहले टू प्लस टू का मिनिस्टर डायलॉग हुआ था जिसमें इंडिया के मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी और external affair minister S Jaishankar ji दोनों ने विजिट किया था, काउंटर पार्ट से डिस्कस भी किया। उसके अलावा आप ये भी जानते हैं कि इंडिया जी ट्वेंटी को होस्ट करने वाला है नेक्स्ट ईयर, इवन सेम साल में जो है जापान जी सेवन को होस्ट करेगा। दोनों का जो टारगेट है वो ये है मल्टीलेटरलिज्म जो है उससे संबंधित रिफॉर्म्स लाना, तो डेफिनेटली जो है इस पर वर्क किया जाएगा दोनों देशों के द्वारा। नेपाल और कौन सी कंट्री ने एक बायलैटरल कॉरपोरेशन एग्रीमेंट साइन किया है under belt and road initiative, तो डेफिनेटली नेपाल के साथ चाइना ने किया होगा। तो चाइना अब जो है नेपाल सॉरी नेपाल जो है अब चाइना के इस प्रोजेक्ट का पार्ट है जो कि है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिससे नेपाल भी जो है कनेक्ट होगा सेंट्रल एशिया से। तो वैसे नेपाल को फ़ायदा होगा इसका, ठीक है। इसमें नेपाल को जो है टूरिज्म जो है कॉरपोरेशन इंडस्ट्री इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है नेपाल और इन दोनों देशों के बीच में। तो let's see the next question. हाल फिलहाल में इंडिया और कौन से काउंटर पार्ट ने एक ठीक है वाइट पेपर लॉन्च किया है अर्बन वेस्ट वाटर सिनारियो में इन इंडिया। तो ये इंडिया और डेनमार्क के बीच में लॉन्च किया गया है। इंडिया और डेनमार्क ने इसे लॉन्च किया वाइट पेपर जो कि urban water waste water scenario in India उस पर डिस्कशन है, जिसमें डेनमार्क ये कहाँ पे हुआ था लॉन्च, ये वर्ल्ड वाटर कांग्रेस एग्जीबिशन है बीस बाईस का, अभी कैमगन में हुआ, वहाँ पे इसे लॉन्च किया गया है। तो हमारे जो मिनिस्टर हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जी, इन्होंने ये चीज़ रिकॉग्नाइज़ करी है कि इंडिया अभी वाटर मैनेजमेंट पे बहुत ज़्यादा काम कर रहा है। एग्जाम्पल हमने जल शक्ति जो इनिशिएटिव लाया था 2019 में, उस पर काम हो रहा है, ठीक है, सभी मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा। तो उसके अलावा इन्वेस्टमेंट भी इंडिया की तरफ से बहुत ज़्यादा हो रही है। अभी 140 बिलियन का इन्वेस्टमेंट करने की आशा है 2024 तक वाटर सेक्टर में। तो डेफिनेटली कॉरपोरेशन ज़रूरी है बाकी देशों के साथ भी। असद रऊफ जो कि एक फॉर्मर आईसीसी के लाइट जो अंपायर थे पाकिस्तान से, इनका निधन कब हुआ है? तो अभी इस 66 की एज में इनका निधन हुआ, लेटेस्ट अपडेट है, 66 की एज में इनका निधन हुआ। आपने इन्हें बहुत सारे मैचेस जो वर्ल्ड मैचेस हुए हैं उसमें अंपायरिंग करते हुए देखा होगा, तो फेमस थे, ठीक है। 231 इंटरनेशनल मैचेस जो हैं 13 साल के करियर में इन्होंने जो है किए हैं। कार्डियक अरेस्ट की वजह से इनकी मृत्यु 2000 में इन्होंने शुरू किया था। हालांकि इनके ऊपर बहुत सारे ऐसे जो है केसेस लगे हैं। 2013 के आईपीएल स्पोर्ट्स फिक्सिंग में इनको जो है स्कैंडल में लिया गया था, उसके बाद से इनका करियर जो है बर्बाद भी हो गया था। 2000 जो है सोलह में के बाद से इनका करियर बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय हो गया, जब इनको जो है बीसीसीआई ने गिल्टी भी प्रूव कर दिया करप्ट प्रैक्टिसेस है डिस्ट्रप्टिंग द गेम्स के लिए। तो अभी इनका लेटेस्ट नाम है तो याद रखिएगा।
क्विक पॉइंट देखिए, हाल फिलहाल में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और काउंट्री मैनेजर कौन बनाएंगे अमेरिकन एक्सप्रेस कॉर्प्स इंडिया के द्वारा, तो संजय खन्ना। तो उसके अलावा जो है first high throughput satellite broadband internet service India में कौन लेके आए, तो ह्यूज कम्युनिकेशन के द्वारा। उसके अलावा जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज जो है ये बे ऑफ बंगाल में स्टार्ट की गई है, कौन सा एडिशन है, तो सिक्स एडिशन है। कल एक सवाल पूछा गया था कि फेमस सोमनाथ टेम्पल पर किसने अटैक किया था, आंसर संजीव का बिल्कुल सही। उसके अलावा आज का सवाल देखिए, कौन सी स्टेट है जिसकी लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे डिटेल में बताइए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन। और दोस्तों ये अपॉर्चुनिटी सिर्फ और सिर्फ आज के लिए बची है, अगर आप इसे आज सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको ये ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, अदरवाइज जो है डिस्काउंट टेन परसेंट हो जाएगा कॉमन सबके लिए। तो अभी आज ही ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, सिर्फ लाइव अमन कोड यूज़ करिए, सब्सक्रिप्शन लीजिए। कोई भी कोर्स आप जोड़ रहे हैं तो सब में आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, जैसे आपके सामने एग्जाम्पल है। बाकी unacademy कोई भी कोर्स हो तो आज ही सब्सक्राइब करिएगा सो डैट कि आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल पाए और कॉइन्स का और डिस्काउंट आए। तो लाइव अमन कोड यूटिलाइज करिए और बाकी सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks lot for watching.